दोस्तों इस वीडियो में कंपेर करेंगे Zenfone Max Pro को Redmi Note 5 Pro के साथ और बताऊंगा आपको में कौन सा आपके लिए best phone हो सकता है वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दें कि अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और साथ में बेल आइकन पी दबा दीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन तुरंद मिल जाए हेलो फ्रेंट्स मेरा ना मेरा हूल आप देख रहे हैं और दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा असूस ने अपने नया एक स्मार्टफोन लॉंच किया है जैन्फोन मेक्स प्रो एमवन नाम से वह एक्तम पेस्ट फोन हो सकता है आपके लिए वह बीट करता है हमारे जो ने नाट फाइव प्रो में हमको नहीं मिलते है तो वह मैं आपको कंपार करूंगा और बताऊंगा आपके लिए कौन सा बेस्ट हो सकता है जल्देश हम स्टाट करते हैं और बताता हूं आपको सबसे ले हम बात करते है जर्द दोनों फोन के बीच में और यहाँ पर थूसर यहाद कि दोनों सेमे मिलता है। काמׯा मैं समय आप होते हैं मुझे जहां तक है, मैं fatically does not have turned autopilot rear aind Master auss प्दोशी के बात है, यहाद रवन छीक हैं मुझे जातए ऐण देखने को मिलेगा सब्डियर अब बदेट रहे उसके बाद, तुछ दो रहे ह случаесс ने पने पोला है। और एक बड़ा डिफरेंट यहां पर देखने को मिलता है नोट फाइप प्रो में आपको देखने को मिलता है एक 20 MP यहां पर आप दूसरी तरफ बात करें तो आपको Zenfone Max Pro है उसमें आपको 8 MP का केमरा देखने को मिलता है जो कि इतना अच्छा नहीं होगा जहां तक मुझे पता इतना अच्छा नहीं होगा 8 MP का नॉर्मल केमरा है उन्होंने बोला है इतना चेमरा नहीं है जबकि हम बात करें Redmi Note 5 की तो वहां पर आपको काफी अच्छा केमरा मिलता है AI बेस्ट ऐसा कुछ केमरा आपको देखने मिलता है जिसे उनकी इमेंट में उन्होंने बोला था चोथा जो कि मेरे लिए काफी इंपरेंट हो सकता है आपके लिए काफी इंपरेंट हो जो कि हमको Max Pro में देखने को मिलता है बट शाओमी Redmi Note 5 Pro में बिल्कुल भी अब आपको जो है Max Pro में dual SIM plus SD card आप यूज कर सकते हैं बट जो Redmi Note 5 Pro है उसमें आप जो है dual SIM एक साथ नहीं लगा सकते हैं उसमें आपको hybrid SIM देखने को मिलता है तो यह काफी अच्छा फीचर हो सकता है आपके लिए अगर आप चाहते हैं एक फोन इसा जिसमें आपको जो पेटरी भी काफी अच्छी मिले और दो SIM प्लस SD Card भी आप चाहते हैं तो यह फोन बेस्ट हो सकता है आपके लिए हाला कि मैं सर्च कर रहा था इसा फोन बट मैं आपको यह वाला फोन रिकमेंड नी करूंगा मैं आपको बताऊंगा कौन सा फोन आके कौन सा आपको लेना चाहिए कुछ और देख लेते हैं उसके बा बट यहां पर आपको out of the box मिलता है Oreo 8.1 वो भी stroke Android मिलता है जनी कि जो Google ने डॉलप किया है आज इती स्विसा का वेसा ही मिलेगा ना कि उसमें कोई पर्सनलाइज यृ आपको देखने को मिलेगी असुस की तरफ से जिए नौरमलड यह मोलता ही वो आपको देखने को नहीं मिलेगी वन्होंन है ओर इस्टा दी ए जो ए उसमें मेक्स प्रो में लास्न पर नॉट दे लिस्ट आपको जो डिफरेंट देखने बिलागा 12,900 रुपे की इसकी प्राइस है और डेडमी नोट 5 प्रो की प्राइस है वह 13,900 बिलाइस को चवदाइस चौदाइस में यह मिलता है काफी स्ट्रेटिजी के साथ जो है जैंफोन जो आसूस है उन्होंने यह जैंफोन मेकस प्रो को लॉंच किया है रेडमी नोट 5 जो प्रो है शामि का उसको बीट करने के लिए या पर इन्होंने लॉंच किया है अब मैं आपको बताता हूँ आपको कुन सा जो है best phone हो सकता है कुन सा आपके लिए best हो सकता है अगर आप चाहते हैं एक अच्छा फोन जिसमें तो आपके लिए रेडमी का नोट 5 प्रो जो है वो बेस्ट हो सकता है क्योंकि इसमें आपको डेखने को मिलता अगर आप केमरा नॉर्मली इतना यूज नहीं करते हैं तो मैं आपके लिए बेस्ट हो सकता है बड़े मैं आपको यहां पर रिकमेंड करूंगा कि थोड़ा रु पुरान हो जोगा है तीन साल पुराना इंटेक्स का नॉर्मल फोन जो होता है वो यूज कर रहा हूं तो मैं इसका जो है वेट कर रहा हूं जिसमें आपको 6GB की टैम मिलेगी 64GB की इंटरनल मेमोरी मिलेगी और साथ ही जो आपको केमरा मिलेगा वो इंप्रूव मिलेगा 16 मे आने वाला फोन है जो की 6GB वाला वीरियंट है इसका असूस का उसमें आपको जो यहां पर जो जो केमरा मिलेगा वो 16 मेगा फिक्सल प्लस आपको 5 मेगा पिक्सल का केमरा मिलेगा साथ में तो उसके लिए वेट कर लीजे काफी अच्छा फोन हो सकता है आपके लिए गर 15,000 आपका बजट है तो बट उसके लिए आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा आप वेट नहीं करना चाहते हैं तो तीन मही को यह फ्रेस्टेल में आने वाला है फ्लिप कार्ट में वहां से जाके आप इसको पर्चेस कर सकते हैं तो मुझे अमीद आपको यह पसंद आया हो तो यहां पर किलिंगर को सब्सक्राइब कर सकते हैं लास के वीडियो के लिंग यहां पर यूदि देख सकते हैं अभी के लिए यूटियो में इता है वीडियो देंगे के लिए दन्यवाद